Hi friends, welcome to my channel. मैं हूं सना खान और आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूं वसंत पंचमी स्पेशल मीठे चावल की recipe, यानी कि मीठे पीले चावल की recipe. आप इसे zarda भी कह सकते हैं या फिर आप इसे पीले चावल भी कह सकते हैं। मीठे पीले चावल बनाने के लिए सबसे पहले हम एक पैन लेंगे, उसके अंदर पानी रखेंगे। यहाँ पे मैंने तकरीबन दो Litre पानी रखा है और इसमें हम डालेंगे food colour. हम यहाँ पे येलो चावल बना रहे हैं तो यहाँ पे हम yellow food colour डालेंगे। दो चुटकी के करीब yellow food colour इसमें डाल देंगे और अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे और पानी में बॉयल आने का वेट करेंगे। तो पानी में बॉयल आ चुका है। मैंने लिए थे एक गिलास राइस, इसको मैंने अच्छी तरह से धो करके मैंने बीस पच्चीस मिनट के लिए सोक करने के लिए रख दिया था। पानी में जैसे ही बॉयल आएगा हम ये राइस सारे निकाल के इसके अंदर डाल देंगे और एक बार अच्छी तरह से मिक्स करके हम इन्हें तकरीबन पाँच से छः मिनट के लिए बॉयल होने देंगे। जैसे जैसे चावल पकने लगेंगे चावलों का कलर इस तरह का येलो हो जाएगा। तो मैंने चावलों को हाई फ्लेम पे पाँच मिनट के लिए बॉईल किया है। एक बार हम चावल को तोड़ के देखेंगे, अभी ये फुली कुक नहीं हुए हैं, इसमें अभी थोड़ी सी कसर है, तो हम इसे पाँच मिनट के लिए और बॉईल कर लेंगे। राइस को हमें टोटल दस मिनट के लिए फुल पकाना है, मतलब जो राइस है हमारे अच्छी तरीके से पक जाने चाहिए। तो यहाँ पे टोटल मैंने इसको दस मिनट के लिए बॉईल कर लिया है। अब हम एक राइस तोड़ करके देखेंगे। तो देखिए अब राइस हमारा एकदम मैश हो रहा है, यानी कि हमारा जो राइस है वो फुली कुक हो चुका है। हंड्रेड परसेंट इसे कुक कर लेना है आपको। इसके बाद हम एक छलनी लेंगे और छलनी के अंदर हम ये राइस निकाल लेंगे, जिससे इनका सारा एक्स्ट्रा पानी भी निकल जाए। तो मैं इस छलनी में से निकाल करके रख दूँगी। इसको मैंने निकाल करके इस छलनी में रख दिया है। नीचे मैंने वही पैन रख दिया है जिससे सारा पानी उसके अंदर जाए और इसमें से बिल्कुल सारा पानी हमें निकाल देना है। अब लेंगे हम एक कढ़ाई, आप कोई भी हैवी बॉटम का वेसल ले सकते हैं। तो अब इस कढ़ाई के अंदर हम डालेंगे दो चम्मच के करीब घी। दो चम्मच हम इसमें देसी घी डालेंगे और देसी घी डालने के बाद हम इसमें थोड़े से dry fruits लेंगे, उनको फ्राई कर लेंगे। यहाँ पे मैंने थोड़े से बादाम लिए हैं, थोड़े से मैंने काजू लिए हैं और थोड़े पिस्ता लिए हैं, थोड़ी किशमिश ली है। तो हम यहाँ पे पिस्ता और काजू को एक साथ ही फ्राई कर लेंगे। किशमिश को हम बाद में फ्राई करेंगे, पहले हम काजू को, पिस्ता को और बादाम को फ्राई कर लेते हैं। हल्की आंच पे हमें इन्हें भूनना है, तब तक भूनना है जब तक इनमें से अच्छी सी खुशबू ना आने लगे और हल्का सा ब्राउन कलर काजू के ऊपर ना आ जाए, बस तब तक इन्हें फ्राई करना है। तो काजू के ऊपर थोड़ा सा ब्राउन कलर आ गया है और बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। इसे निकाल लेते हैं एक बर्तन के अंदर।
और बचे हुए घी में हम रेजिन को फ्राई कर लेते हैं। तो इनको हमें तब तक फ्राई करना है जब तक ये फूल करके थोड़ी सी मोटी ना हो जाए और इनका कलर चेंज ना हो जाए। तो हल्की आंच पे इन्हें फ्राई करना है। एक साथ हम इनको हाई फ्लेम पे फ्राई नहीं करेंगे, नहीं तो ये जल जाएंगे और बहुत अच्छे से नहीं फूलेंगे। तो ये देखिए, ये इन पे कलर भी अच्छा आ गया है और एकदम ये फूलने भी लगी हैं। तो बस इसी स्टेज पे हम इनको निकाल लेंगे, इससे ज़्यादा फ्राई नहीं करेंगे, नहीं तो इनका कलर और ज़्यादा डार्क हो जाएगा। तो हमने इनको निकाल लेना है। जहाँ पे हमने बाकी के dry fruits को निकाल के रखा है उसी के साथ इसको निकाल के रखेंगे। अब हम कढ़ाई के अंदर दो चम्मच घी और ऐड करेंगे। देसी घी में ही इस recipe को आप बनाएं तभी ज़्यादा अच्छा टेस्ट आता है। तो दो चम्मच हमने इसमें देसी घी और डाल लिया है। अब इसके अंदर हम डालेंगे थोड़े से साबुत गरम मसाले। साबुत गरम मसालों का मतलब ये नहीं कि बहुत सारे मसाले हम इसमें डालने हैं, सिर्फ हमें डालना है इसमें एक हरी इलायची, जिसका हमें मुंह इस तरीके से खोलना है। और उसके बाद हम यहाँ पे तीन लौंग डाल रहे हैं। इसके अलावा हम कोई भी गरम मसाला, साबुत गरम मसाला इसमें नहीं डालेंगे। हरी इलायची और लौंग की ही खुशबू इसके अंदर बहुत अच्छी आती है। इसके अलावा तेज़ पत्ता या दालचीनी डालने की आपको कोई ज़रूरत नहीं है। बस इनका हल्का सा फ्लेवर घी के अंदर आ जाएगा तब हम यहाँ पे ऐड करेंगे एक कप के करीब चीनी। हमने लिए हैं एक गिलास राइस, तो उसी के हिसाब से बराबर आप चीनी डाल सकते हैं। इसमें मैंने थोड़ी सी कम ली है। और वन फोर्थ कप आप इसमें डाल दें दूध। और चीनी और दूध को अच्छी तरह से पकने दें, चीनी को बिल्कुल मेल्ट होने दें। तो यहाँ पे देखिए चीनी को चलाते हुए आपको पकाना है। चीनी हमारी यहाँ पे बिल्कुल अच्छी तरह से मेल्ट हो गई है। अब इसके अंदर हम राइस ऐड करेंगे जो हमने छलनी में निकाल करके रखे थे। और एक बार हल्के हाथ से इनको हमें अच्छी तरह से मिक्स कर देना है चीनी और दूध के साथ। तो इस तरीके से इसको मिक्स करना है और फ्लेम को अभी हमें रखना है हाई। हाई फ्लेम पे इसको हमें पकने देना है। हमने इसके अंदर जो दूध डाला है उसको थोड़ा सा हमें ड्राई करना है और तब तक हम इसके ऊपर डाल देते हैं थोड़े से dry fruits. तो जो dry fruits हमने फ्राई करके रखे थे वो इसके ऊपर डाल देंगे। थोड़े से बचा लेंगे गार्निशिंग के लिए, आप चाहें तो सारे भी डाल सकते हैं, चाहें तो बचा के थोड़ा सा गार्निशिंग के लिए भी रख सकते हैं। वैसे तो इसमें dry fruits वगैरह ऑप्शनल है, आप चाहें तो डालें, नहीं डा नहीं हो तो ना डालें। मैंने यहाँ पे थोड़ी सी टूटी फ्रूटी भी इसके अंदर ऐड कर दी है और साथ में मेरे पास करौंदे वाली चेरी भी है तो मैं वो भी डाल देती हूँ। बाकी ये सारी चीज़ें इसके अंदर ऑप्शनल हैं, अगर आपके पास हो तो आप डाल दें, नहीं तो आपके पास जो भी dry fruits अवेलेबल हों वो आप डाल लें इसके अंदर। तो मैंने यहाँ पे ये चेरी भी डाल दी है। अब हम एक बार इसको अच्छी तरह से मिक्स कर देते हैं। जो हमारे राइस है उसको ऊपर वाले को नीचे कर देते हैं, नीचे वाले को ऊपर कर लेते हैं, जिससे जो चीनी और दूध की चाशनी बनी हुई है उसका टेस्ट सारे चावलों में एक जैसा आए। और इसके बाद हम इसे ढक करके दस मिनट के लिए बिल्कुल लो फ्लेम पे पकाएंगे। देखिए यहाँ पे दूध और चीनी था बिल्कुल ड्राई हो गया है, हल्का फुल्का बचा है इसके अंदर। तो बस इस स्टेज पे हम इसे ढक्कन ढकेंगे और बिल्कुल लो फ्लेम पे, जितनी ज़्यादा लो आप फ्लेम कर सकते हैं उतनी लो फ्लेम पे दस मिनट के लिए हम इसे पकाएंगे। तो मैंने यहाँ पे बिल्कुल लो फ्लेम पे दस मिनट के लिए इसे दम कर लिया था और उसके बाद मैंने इसको बिल्कुल पाँच मिनट के लिए और रखे रहने दिया है इसी तरीके से। तो ये बहुत अच्छे से दम हो गए हैं, राइस हमारे एकदम खिले खिले बने हैं और हमारे राइस बिल्कुल अच्छी तरह से कुक्ड हैं। और मैं आपको एक राइस तोड़ के भी दिखाती हूँ, हमारे राइस बिल्कुल सॉफ्ट हैं। तो ये देखिए राइस हमारे बिल्कुल अच्छी तरह से सॉफ्ट हो चुके हैं। तो इसको आपको इसी मेथड से बनाना है। बहुत ही अच्छे आपके ये पीले चावल या zarda बनके तैयार होगा। आप बसंत पंचमी पे इसे ज़रूर ट्राई करें। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर करें। चैनल पे पहली बार आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।